स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? चलिए स्टार्ट करते हैं आज की pathanabhiyan कार्यपत्रिका, जो कि कार्यपत्रिका संख्या है 21, दिनांक है आपकी 10 फरवरी, तीस चौथा सप्ताह चल रहा है। क्लास थर्ड की worksheet है, थीम है गुदगुदी। यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे आपको अपने टीचर का नाम लिखना है। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हम सभी को हंसना, मुस्कुराना और खुश रहना अच्छा लगता है ना। हँसी हम हँसी जो है हमारे प्रकृति की एक अनोखी then है, मतलब ये हमें नेचुरली मिल रही है। हमारी एक छोटी सी मुस्कान किसी दूसरे के चेहरे पर भी हँसी ला सकती है। तो आइए बच्चों, आज हम कुछ ऐसा पढ़ते हैं जिससे हमारे चेहरे पर मुस्कान आ जाए। तो बच्चों, इसका नाम ही गुदगुदी है, ठीक है। इस पोएम का नाम ही क्या है? गुदगुदी। चलिए पढ़ते हैं। अरे राजू, कल जब मैंने अपनी मम्मी से पूछा क्या मैं टीवी देखते हुए पढ़ाई कर लूँ, तो मम्मी ने कहा देख लो बेटा, बस टीवी चलाना नहीं। तो देखो बच्चों, हँसी की बात हो रही है ना, मतलब टीवी ऑन नहीं करना और टीवी देख के काम भी कर लो तुम अपना। हाँ हाँ, एक बार मेरे एक दोस्त ने मुझसे पूछा कि क्या तुम चीनी भाषा पढ़ सकते हो? मैंने कहा हाँ, अगर वो हिंदी में लिखी हो तो। तो बच्चों, चीनी जो भाषा है वो हिंदी में कैसे लिखी हो सकती है? अगर वो हिंदी में लिखी होगी तो वो हिंदी भाषा कहलाएगी, चीनी भाषा थोड़ा ना कहलाएगी। चलो बताओ, आठ लोगों में छः आम कैसे बांटेंगे? आसान है मेरे दोस्त, मैंगो शेक बनाकर। तुम तुम्हें तो मान गया उत्साह उस्ताद। ठीक है, तो बच्चे इस तरीके से ये जो दोस्त हैं ये दोनों आपस में बातें कर रहे हैं। तो चलिए आगे चलते हैं। बच्चों, क्या आपको चुटकुले सुनना पसंद है? चुटकुले सुनने के बाद आपको कैसा महसूस होता है? तो आप यहाँ पे लिखोगे बहुत अच्छा, ठीक है, बहुत हँसी आती है, ये आपको लिखना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे पहले तो हाँ, पहले लिखोगे आप हाँ। उसके बाद आगे चलते हैं बच्चों, अपनी एक छोटी सी कॉपी बनाकर उसमें अपने घर के सदस्यों से चुटकुले सुनकर लिखिए और अपने दोस्तों को पढ़ने के लिए दीजिए। तो बच्चों क्या करना है, अपने घर के सदस्यों से जिन्हें चुटकुले सुनाने आता हो या फिर जो चुटकुले बना सकते हो तो उनसे सुनने हैं और अपनी कॉपी में लिखना है और अपने दोस्तों को पढ़वाना है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि चित्र में देख रहे लोग दिख रहे लोग आपस में क्या बातें कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर अनुमान लगाकर उनके संवाद बातचीत को ऊँची आवाज़ में बोलिए और अपने अध्यापक अध्यापक अध्यापिका को बताइए। तो बच्चों, ये दो लोग जो लोग हैं आपस में क्या बातें कर रहे हैं, इनका संवाद लिख रहे हैं। चलिए देखते हैं इनके संवाद हम। तो बच्चों देखिए, इस तरीके से आप संवाद लिख सकते हैं। महिला बोलती है, अरे मिंकू के पिता कब खुलेगा, कब खोलेंगे ताला? तो पुरुष जो है वो बोलते हैं ताला नहीं खुल रहा है, अब इसको लगता है तोड़ना पड़ेगा। तो इस तरीके से बच्चों आप संवाद लिख।
तो बच्चों, अब देखते हैं कि अभिभावकों के लिए क्या सुझाव दिया गया है। बच्चों को बताइए कि चुटकुले केवल हास्य विनोद का साधन होते हैं और हमें मजाक करते समय ध्यान रखना चाहिए कि हमारे मजाक से किसी को दुख या ठेस ना पहुँचे। मतलब जो चुटकुले होते हैं वो सिर्फ हमें खुश रखने के लिए होते हैं, हमें मतलब एक दूसरे से हम मजाक कर सकते हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि हमें मजाक के चक्कर में हम किसी को हर्ट कर दें, किसी को बुरा लगे वो चीज़, ठीक है। तो बच्चों ये थी आपकी आज की वर्कशीट। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में। बाय बच्चों, टेक केयर।